अगर आपका कंप्यूटर बहुत ज़्यादा स्लो है तो इस लेक्चर में हम कुछ स्टेप्स देखने वाले हैं जिसके बेस पे आप अपने कंप्यूटर को फास्ट कर सकते हैं। सबसे पहला काम हमने करना है जो अनवांटेड फाइल्स होते हैं, जो टेम्प्रेरी फाइल्स होते हैं, उनको डिलीट करना। सबसे पहले जो टेम्प्रेरी फाइल्स है वो हमने डिलीट करना है, तो विंडो प्लस आर की हमने प्रेस करना है और यहाँ पे हमने टाइप करना है प्रीफेच और इसके बाद इंटर कंटिन्यू पे आपने क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जितने भी फाइल्स आपको दिखेंगे ये विंडो खुद से क्रिएट कर लेता है, टेम्प्रेरी फाइल्स होते हैं, इनको आपने कंट्रोल ए सेलेक्ट करना है और शिफ्ट के साथ डिलीट की के थ्रू इसे डिलीट करना है ताकि ये परमानेंटली डिलीट हो जाए। तो शिफ्ट प्लस डिलीट ताकि ये परमानेंटली डिलीट हो जाए, यस पे आपने क्लिक करना है तो ये सारे फाइल्स आपके परमानेंटली डिलीट हो जाएंगे। टेम्प्रेरी फाइल से कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा कंप्यूटर को। और नेक्स्ट वापस आपने एक दफ़ा फिर दो जगहों पे और temporary files operating system create कर रहा होता है तो वहाँ से भी हमने उन्हें डिलीट करना होगा। तो विंडो प्लस आर एक दफ़ा फिर प्रेस करना है और यहाँ पे हमने टेम्प इंटर टेम्प सर्च करके आपने फिर इंटर करना होगा और यहाँ पे फिर आपके सामने टेम्प्रेरी फाइल्स आ जाएंगे। तो कंट्रोल ए और सबको सेलेक्ट करने के बाद शिफ्ट प्लस डिलीट की हमने प्रेस करना है ताकि ये परमानेंटली डिलीट हो जाए। इस पे क्लिक करेंगे, कुछ चीज़ें होंगे वो डिलीट नहीं होंगे तो उनको स्किप करना है क्योंकि वो रनिंग में होते हैं। फिर स्किप पे क्लिक करके आप यहाँ पे फॉरवर्ड जा सकते हो। इसके बाद one last time window plus R की हमने प्रेस करना है और हमने यहाँ पे परसेंटेज देना है, तो परसेंट इस साइड पे भी देना है और परसेंट स्टार्ट में भी देना है, तो परसेंट टेम्प फिर परसेंट। इसके बाद इंटर, इंटर करने के बाद कंट्रोल ए जितने भी फाइल्स है शिफ्ट के साथ फिर एक दफ़ा हमने इन्हें डिलीट करना है, यस पे क्लिक करना है। कुछ फाइल्स फिर रनिंग में होंगे तो उन्हें हमने यहाँ से स्किप कर लेना है। और कुछ इस तरह से आप अपने कंप्यूटर से जो टेम्प्रेरी फाइल्स होंगे वो डिलीट कर लोगे। डिलीट करने के बाद ज़ाहिर बात है इन फाइल्स के बाद आपका कंप्यूटर पहले के बनिस्बत तेज़ हो जाएगा। थोड़ा सा वेट करोगे ताकि ये स्टेप कंप्लीट हो जाए। फोर्थ स्टेप के लिए आपको विंडो डिफेंडर को ऑन करना है, तो आप विंडो की प्रेस कर ले और इसके बाद सर्च कर ले एंटीवायरस। तो हम यहाँ पे सर्च करेंगे एंटीवायरस, इंटर। इंटर करने के बाद आपके सामने एंटीवायरस आ जाएगा और यहाँ पे स्कैन ऑप्शन नाम होगा, आप इस पे क्लिक करोगे और यहाँ से फुल स्कैन पे क्लिक करके इसे यहाँ से स्कैन नाउ पे क्लिक करना होगा आपने। इसके बेस पे आपके कंप्यूटर के जितने भी फाइल्स होंगे वो सारे स्कैन हो जाएंगे, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा और आपका कंप्यूटर इसके बेस पे भी कुछ फास्ट वर्क करने लगेगा। और एक और तरीका बता रहा हूँ, विंडो प्लस आर की प्रेस कर लो और यहाँ पे सर्च कर लो एम आर टी, इंटर करोगे, कुछ देर में एक और एप्लीकेशन रन हो जाएगा जो कि इनबिल्ड एंटीवायरस है, वो भी उसके बेस पे भी आप अपने कंप्यूटर के जितने भी फाइल्स है वो आप बिल्कुल स्कैन कर सकते हो और वायरस वगैरह जो भी चीज़ें होंगे ज़ाहिर बात है वो सारे डिटेक्ट करके वो डिलीट कर लेगा। तो यस पे क्लिक करना है, एम आर टी सर्च करना था, window plus R M R T, फिर यस। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है और यहाँ से चूज़ कर लो फुल स्कैन और इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर लो। क्लिक करने के बाद ये आपके जितने भी फाइल्स होंगे कंप्यूटर में Operating System के वो सारे फाइल स्कैन कर लेगा और उसके बेस पे आपको एक अच्छा रिजल्ट देगा और कंप्यूटर भी इससे फास्ट हो जाएगा। तो मंथ में एक दफ़ा ज़रूर आप इसे रन करोगे, तो मंथ में चाहे आप वीक में एक दफ़ा इसे रन कर लो या मंथ में एक दफ़ा रन कर लो, पर ये आपके कंप्यूटर के लिए बेस्ट रहता है। आपके कंप्यूटर के जितने भी अनवांटेड फाइल्स होंगे वो सारे स्कैन करके ये उन्हें डिलीट भी कर लेता है और फाइल्स को करप्ट होने से भी बचा रहा होता है। तो एक ये रहा, एक एंटीवायरस रहा, दोनों को मंथ में एक दफ़ा ज़रूर हमें रन करना होता है। नेक्स्ट स्टेप होगा कि आप विंडो प्लस आर की प्रेस कर लो और यहाँ पे सर्च कर लो M S config. M S config search करोगे, इंटर करोगे। इंटर करने के बाद कुछ देर में आपके सामने एक और पॉपअप आ जाएगा, विंडो आ जाएगी। इस विंडो के इनसाइड आपको बताया जा रहा है कि ये सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन है और इसमें हमें जाना होगा बूट टैब की तरफ। पहला होगा जनरल टैब, फिर होगा बूट टैब और बूट टैब की इनसाइड आपको मिलेगा एडवांस ऑप्शंस। आपने इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऊपर आपको बताया जा रहा है नंबर ऑफ प्रोसेसर्स, तो आपने इसका चेक लगा लेना है। चेक लगाने के बाद यहाँ से आपने मैक्सिमम आपके जितने भी यहाँ पे सी पी यूज़ आ रहे होंगे वो मैक्सिमम सी पी यू आप यहाँ से चूज़ कर लो। ओके पे क्लिक करोगे, अप्लाई पे क्लिक कर लो, फिर ओके पे क्लिक कर लो। इससे भी आपके कंप्यूटर को बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। इससे कंप्यूटर आपका मैक्सिमम, इससे जो आपका कंप्यूटर है वो मैक्सिमम सी पी यूज़ के बेस पे प्रोसेस कर रहा होता है और इससे भी आपका कंप्यूटर ज़्यादा फास्ट चलेगा। पर हाँ, ये आपसे एक दफ़ा ज़रूर रिस्टार्ट मांग रहा होता है, तो हाँ, ये सेटिंग्स करने के बाद एक दफ़ा आप अपने कंप्यूटर को रिस्टार्ट ज़रूर कर लेना। फिलहाल हम यहाँ पे एग्जिट विदाउट रिस्टार्ट पे क्लिक करेंगे और एक दफ़ा फिर एक चीज़ और देख ले उसी सेम विंडो के इनसाइड, तो विंडो प्लस आर और हमने एम एस कन्फिग लिखा, इंटर पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद बूट पे क्लिक करना है, एडवांस ऑप्शंस पे क्लिक करना है। तो इस साइड पे आपको मेमोरीज भी बताया जाता, तो आपके कंप्यूटर में जितने भी मेमोरीज होंगे वो सारे आप यहाँ पे टाइप कर सकते हो, या तो आपका कंप्यूटर वो ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेता है। तो आप ये चेक लगा के ओके पे क्लिक कर लो, फिर अप्लाई पे क्लिक कर लो, ओके पे क्लिक कर लो, इससे भी आपके कंप्यूटर को फर्क पड़ेगा। पर हाँ, रिस्टार्ट नहीं भूलना, तो रिस्टार्ट ज़रूर करना है अपने अपने कंप्यूटर को। फिलहाल वीडियो चल रही है तो मैं रिस्टार्ट नहीं कर रहा। नेक्स्ट और लास्ट सेटिंग की तरफ जाते हैं अपने कंप्यूटर के, तो आप कंट्रोल ऑल्ट डिलीट की प्रेस कर लो या तो फिर टास्क बार पे राइट क्लिक कर लो, टास्क मैनेजर पे आपने क्लिक करना होगा। आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा स्टार्टअप ऐप, आपने इस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे वो ऐप्स जो आप यूज़ नहीं करना चाहते उनको यहाँ से डिसेबल कर लो। तो यहाँ पे मैक्सिमम ऐप्स आपके इनेबल होंगे, तो जब विंडो ओपन हो जाती है तो ये उसके साथ ऑटोमेटिक रन हो जाता है और लोड ज़्यादा करता है, उसके बेस पे भी आपका कंप्यूटर स्लो चलता है। तो जो ऐप्स आपको यूज़ नहीं करने सिंपल उस पर राइट क्लिक कर लो, आपको यहाँ पे इनेबल की जगह पे डिसेबल ऑप्शन मिलेगा, उनको यहाँ से डिसेबल कर लो। जैसे मैंने अपने हिसाब से यहाँ पे मैक्सिमम ऐप्स को यहाँ से डिसेबल किया है, आ, सिर्फ यहाँ पे सिक्योरिटी को इनेबल करके रखा है, बाकी सारे ऑलमोस्ट सॉफ्टवेयर मैंने यहाँ पे डिसेबल रखे। तो आपके काम के जो भी सॉफ्टवेयर होंगे उनको रहने दो, बाकी सॉफ्टवेयर सारे यहाँ से डिसेबल कर लो। तो ये सेटिंग करने के बाद आपका कंप्यूटर एक दफ़ा आपने ज़रूर रिस्टार्ट करना है। रिस्टार्ट करने के बाद आप ज़रूर फील करोगे कि पहले के बनिस्बत कंप्यूटर अब फास्ट चल रहा है।